नमस्कार दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में हम पंजाब school education board की Economics के class 10th की Economics के चैप्टर नंबर 2, इस चैप्टर को हम पार्ट वाइज पढ़ रहे थे। तो आज हमारा नेक्स्ट पार्ट है इस वीडियो का। तो आज के टॉपिक में हम बेसिकली हम क्या समझेंगे, आज की वीडियो में हम समझेंगे Development गोल्स एंड इनकम, विकास के उद्देश्य तथा आय, इसके बारे में समझेंगे। तो अभी तक अगर आपने पिछले पार्ट्स को नहीं देखे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके उन पार्ट्स के लिंक्स को देख सकते हैं, और आप class 10th की जो Economics की playlist है वहाँ पे भी आप सारे पार्ट्स को सीरियल वाइज देख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ क्या है, वेरिड गोल्स, विविध लक्ष्य। People's development goals can vary widely. While many focus on increasing their income, other may prioritize different aspects such as personal fulfillment, education और फैमिली वेलबींग। इसका मतलब क्या बोल रहे हैं, जो गोल्स के जो लक्ष्य होते हैं, अलग-अलग लोगों के जो गोल्स के लक्ष्य होते हैं वो अलग-अलग होते हैं। कोई इंसान ये सोचता है कि मेरी इनकम बढ़ती रहे लगातार, ठीक है, मगर कोई इंसान ये सोचता है कि नहीं मेरी इनकम बढ़े ना बढ़े मगर मेरे को फुलफिलमेंट हो, संतुष्टि हो मेरे पास, ठीक है, मेरे पास एजुकेशन हो, मेरे पास फैमिली हो, अच्छी सेहत हो, ये सारी चीज़ें हों। तो ये देखिए यहाँ पर Development का जो आइडिया वो चेंज हो गया। अब यहाँ पर हम बात करते हैं इंपॉर्टेंस ऑफ इनकम की। तो आय का तो महत्व है बहुत ज़्यादा। Income is a crucial factor in development as it allows individuals to improve their living standards, access better resources and fulfillment, fulfillment uh, material needs. देखिए इनकम तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि अगर आपके पास अच्छी इनकम होगी तो आपकी लिविंग स्टैंडर्ड बहुत अच्छी होगी, आप अच्छी लाइफ जी सकते हैं, आपके पास अच्छे रिसोर्सेज होंगे, आपको आपकी लाइफ में जो ज़रूरतें होंगी पूरी हो जाएंगी, यानी कि जितनी भी आपको मटीरियलिस्टिक नीड्स होंगी वो सारी चीज़ें तो पूरी हो जाएंगी। अब यहाँ पे मटीरियल फैक्टर्स में कौन-कौन सी चीज़ें आ रही हैं, कौन सी आपकी मटीरियल नीड्स पूरी होंगी। मटीरियल फैक्टर्स में आपकी आ रही हैं जैसे वेल्थ, आपको अच्छा खासा वेल्थ आपके पास होगा, आपके पास मनी होगी और अलग अलग एसेट्स होंगे। अलग अलग एसेट्स मतलब आपकी ज़िंदगी की जो भी अलग अलग ज़रूरतें हैं वो सारी चीज़ें होंगी, ठीक है। Important for development and as it provides the means to secure basic needs like food, shelter and clothing as well as luxuries that enhance quality of life. बोल रहे हैं अगर आपके पास पैसा होगा, अगर आपके पास अच्छी इनकम होगी तो इससे आपको लाइफ की बहुत सारी सुविधाएं मिल जाएंगी, आपकी बेसिक जो नीड्स होंगी पूरी हो जाएंगी। बेसिक नीड्स में आपकी जो फूड होती है, खाने की ज़रूरत पूरी हो जाएगी, शेल्टर, घर की ज़रूरत पूरी हो जाएगी, कपड़े आपके पास हो जाएंगे और इसके अलावा लग्जरीज आपकी लाइफ में आ जाएंगी, ठीक है। तो बोल रहे हैं कि हर किसी की ज़िंदगी में इतना तो गोल होता ही है कि उसके पास एटलीस्ट इतनी इनकम हो जिससे उसकी बेसिक नीड्स जो है वो पूरी हो जाएं, ठीक है। अब यहाँ पर हम कुछ स्टेट्स का एग्जाम्पल ले रहे हैं, जैसे कि हम यहाँ पे 3 स्टेट्स का एग्जाम्पल ले रहे हैं, पंजाब, केरला और बिहार, ठीक है। यहाँ पर इसमें बेसिकली क्या दिखाया हुआ है, पर कैपिटा इनकम को दिखाया गया है। 2015-16 की जो इकोनॉमिक सर्वे हुई थी उस पे, उसके बेस पर, उसके रिपोर्ट के अनुसार ये पर कैपिटा इनकम दिखाया है। पर कैपिटा इनकम मैंने आप लोगों को चैप्टर 1 में डिटेल में समझाया था। तो एक चीज़ आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा, अगर चैप्टर 1 जो बेसिकली है वो पूरा का पूरा इंट्रोडक्ट, मतलब कि Economics की इंट्रोडक्शन पूरी है।
Economics के जितने भी बेसिक कंसेप्ट होते हैं वो आपको समझाए गए हैं। अगर जैसे आप चैप्टर टू पे हैं, चैप्टर वन आपने नहीं समझा हुआ है तो चैप्टर वन आप पूरे अच्छे से देख आइए, आपको सारे के सारे जो टॉपिक्स हैं ईजिली समझ में आएंगे, क्योंकि बहुत सारे जो बेसिक कंसेप्ट हैं वो इस चैप्टर में लागू होंगे, तो आप उसे अच्छे से समझिए पहले। तो पर कैपिटा इनकम क्या चीज़ होता है? पर कैपिटा इनकम होता है कि एक देश के अंदर जितनी पॉपुलेशन है, मान लीजिए ये देश है, ठीक है, इस देश में मान लो कि जितने भी लोग हैं वो कितना इनकम कमा रहे हैं, ठीक है, पूरा देश मिलके कितना पैसा कमा रहा है। मान लो इस देश की जो जनसंख्या है वो पाँच है, ठीक है, देश की जनसंख्या पाँच है और ये पाँच लोग मिलके कितने रुपए कमा रहे हैं, सौ रुपये कमा रहे हैं, ठीक है। तो अब पर कैपिटा इनकम कितनी होगी, मतलब कि हर एक व्यक्ति औसतन कितना पैसा कमा रहा है, ठीक है। पांच लोग हैं, पांच लोग एक देश के अंदर पांच लोग हैं, वो पांच लोग मिलके सौ रुपये कमा रहे हैं, तो हर एक के हिस्से में कितना पैसा है। तो पॉपुलेशन को हम डिवाइड कर देते हैं, ऊपर जो सौ रुपये है ये टोटल पॉपुलेशन ने कमाया है ना, और टोटल इनकम है सौ रुपये, और कितनी पॉपुलेशन ने मिलकर कमाया, पाँच लोगों की पॉपुलेशन ने मिलकर कमाया। तो पाँच को जब हम सौ से डिवाइड कर देंगे तो ये आ गया हमारे पास ट्वेंटी, और ये ट्वेंटी क्या चीज़ है, ये ट्वेंटी है पर कैपिटा इनकम। तो पर कैपिटा इनकम का सीधा सा मतलब होता है कि एक देश की में जितनी जनसंख्या है उस जनसंख्या ने टोटल मिलकर कितना पैसा कमाया है, ठीक है। मान लीजिए सौ रुपये कमाया है, तो पर कैपिटा क्या होगी, उस देश की जनसंख्या को हम उसकी पॉपुलेशन से डिवाइड कर देंगे, ठीक है, सॉरी उस देश की पॉपुलेशन को हम डिवाइड किससे कर देंगे, उस देश में कितना इनकम हुआ है। सौ, पाँच लोगों की पॉपुलेशन है, पाँच लोगों ने मिलकर कितने रुपए कमाए, सौ रुपये कमाए हैं, ठीक है। तो सौ को पाँच से हम भाग देंगे तो बीस क्या आ जाएगी, पर कैपिटा इनकम आ जाएगी, ठीक है। तो ये जो पर कैपिटा इनकम है इसी की रिपोर्ट आई थी दो हज़ार पंद्रह सोलह में, तो इसमें पंजाब की जो पर कैपिटा इनकम थी वो चौरानवे हज़ार तीन सौ अठारह रुपये बचाई जाएगी कि हर एक व्यक्ति एवरेज पंजाब की जितनी भी, मान लीजिए तीन करोड़ पॉपुलेशन है पंजाब की, तीन साढ़े तीन करोड़, तो हर एक व्यक्ति औसतन सालाना चौरानवे हज़ार तीन सौ अठारह रुपये कमाता है, ठीक है। ये, ये पर कैपिटा इनकम है। केरला की एक लाख दस हज़ार तीन सौ चौदह रुपये और बिहार की इकतीस हज़ार एक सौ निन्यानवे रुपये। अब इन तीनों को कंपेयर करके आप देखोगे तो किसकी पर कैपिटा इनकम ज़्यादा है, या केरला की यहाँ पे पर कैपिटा इनकम ज़्यादा है, उसके बाद पंजाब की और बिहार की है, ठीक है। तो पर कैपिटा इनकम के बेसिस पर अगर आप देखोगे तो ज़्यादा सक्सेसफुल कौन नज़र आ रहा है, केरला यहाँ पे नज़र आ रहा है, ठीक है। लेकिन हम किसी को भी, किसी भी देश, किसी भी राज्य को, देश को डेवलप सिर्फ एक बेसिस पर नहीं देखते, सिर्फ इनकम के बेसिस पर नहीं देखते, हम बहुत सारे और भी अलग-अलग फैक्टर्स देखते हैं, ठीक है। जैसे कौन से, आइए हम ये भी चीज़ देखते हैं। जैसे बहुत सारे नॉन मटेरियल फैक्टर्स भी होते हैं, गैर भौतिक कारक भी होते हैं। जैसे कि इनकम के अलावा आप क्या चाहोगे, आप चाहोगे रिस्पेक्ट भी मिले। मान लीजिए आप ऐसी जगह नौकरी करते हैं जहाँ पे आपको अच्छी खासी इनकम मिलती है, मगर वहाँ पे आपको कोई रिस्पेक्ट से नहीं बुलाता, वहाँ पे गाली गलौज ये सारी चीज़ें होती हैं। तो बताइए जहाँ पर आपकी रिस्पेक्ट नहीं है वहाँ पे आपको अच्छी खासी इनकम भी मिल रही हो तो आप जाना पसंद करेंगे? नहीं पसंद करेंगे। साथ साथ में फ्रीडम भी, तो फ्रीडम भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप ऐसी जगह काम कर रहे हैं जहाँ आपको फ्रीडम ही नहीं है, बारह घंटे पंद्रह घंटे आप काम कर रहे हैं, सैलरी भले आपको अच्छी मिल रही है तो भी आप नहीं चाहोगे कि आप अपने आप को नहीं ऐसे काम में इन्वॉल्व करोगे।
तो बहुत सारे नॉन मटेरियल फैक्टर्स में जैसे फ्रीडम हो गई, रिस्पेक्ट हो गई, अच्छा बिहेवियर हो गया, सिक्योरिटी हो गई, पीस शांति हो गई, रोज़गार अच्छा मिल रहा हो, पोल्यूशन फ्री इन्वायरमेंट, ऐसा इन्वायरमेंट हो जहाँ पर पोल्यूशन ना हो, तो गुड हेल्थ, आपकी अच्छी सेहत भी रहे, तो ये सारी चीज़ें भी तो आप चाहते हो ना। आप बोलोगे Development चाहिए, Development चाहिए, तो Development में आप सिर्फ पैसा थोड़ी ना देखोगे, पैसा के अलावा बहुत सारी अलग-अलग चीज़ें भी देखोगे जो कि इंपॉर्टेंट है, इक्वली इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मगर आप नॉर्मली लोगों को बात करते हुए सुनोगे तो आप क्या सुनोगे, आप यही सोचोगे कि जीवन में पैसा चाहिए और ज़्यादा, ठीक है। लेकिन आ-, अगर आप ये चैप्टर पढ़ रहे हो तो आपको समझ में आएगा सिर्फ पैसा ज़रूरी नहीं है, ठीक है, पैसा भी ज़रूरी है, लेकिन पैसे के साथ पचास चीज़ें और भी ज़रूरी है जो कि होंगी तभी आप डेवलप कहलाओगे, ठीक है। तो यहाँ तक के टॉपिक जो आपको है समझ में आए होंगे। तो मुझे उम्मीद है कि ये जो टॉपिक है आपको समझ में आया होगा। इसमें हमने बेसिक, बेसिकली क्या समझा कि इनकम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है Development के लिए, ठीक है। मगर इम्पर-, अ, इनकम के अलावा बहुत सारी अलग-अलग चीज़ें भी और चाहिए होती है, जैसे respect, freedom, good behaviour, security, ये सारी चीज़ें भी चाहिए होती हैं, तब जाके आप किसी भी नेशन को या किसी भी व्यक्ति को डेवलप कह सकते हो, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम, अ, इसके आगे वाले टॉपिक्स को पढ़ेंगे। तो यहाँ तक I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।